नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में सिंपली देखते हैं तो यहाँ पर देखिए तो मार्केट में थोड़ा सा भी उथल पुथल होता है तो डेफिनेटली बात है कि बहुत से लोगों के मन में पैनिक आता है कि भाई एक्चुअल में हो क्या रहा है मार्केट में। अगर आप यहाँ पर चार्ट्स में आते हैं तो Bitcoin देखेंगे तो बड़ा बड़ा कुछ गॉड बेरिश कैंडल बना है, यहाँ पर नोटिस करेंगे तो ये वाला, और यहाँ पर नोटिस करते हैं तो ये वाला, ठीक ना। बट स्टिल अभी भी देखिए तो ये कहीं ना कहीं इस वाला जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर ही कहीं ना कहीं एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक ना। अभी भी Bitcoin को देखते हैं तो Bitcoin इवन इतना ज़्यादा बड़ा है, अगर आप यहाँ पर आकर के चेकआउट करते हैं, ठीक है ना, तो अभी भी दुनिया का जो top 3 बैंक्स है, मतलब दुनिया का, नॉट इंडिया की मैं बात नहीं कर रहा हूँ भाई, उनका भी अगर मार्केट कैप को चेकआउट करते हैं तो इवन आप यहाँ पर चेकआउट करेंगे तो ट्रिलियन में भी नहीं है। बट Bitcoin जो है इन तीनों बड़े बैंक्स जो कि दुनिया के सबसे बड़े बैंक है उससे भी बड़ा है, बात को समझिएगा, उससे भी बड़ा इसका मार्केट कैप हो। और इवन अगर आप यहाँ पर एक चीज़ को नोटिस करते हैं तो भाई जो दुनिया का सबसे बड़ा एसेट मैनेजर है ब्लैक रॉक, वो भाई 3 लाख से भी ज़्यादा Bitcoin को ना वो होल्ड करता है। तो स्टिल Bitcoin में बहुत ही बड़ा फ्यूचर है, कहीं भी कहीं भी कोई घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है ना। ओके, इस वीडियो में सिंपली आपको मैं अभी दिखाना वाला था कि अभी मैं वीडियो बना रहा था, यहाँ पर Hank आज फिर से ट्रेंड करता हुआ दिखा, ठीक है ना। तो सोचा कि मैं इसको अपडेट एक डालता हूँ। बट इससे पहले अगर चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो में पहली बार है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर सिंपली अगर नोटिस करते हैं तो ट्रेंडिंग में अगर आप यहाँ पर चेकआउट करते हैं तो ट्रेंडिंग में आपको Hank दिखा एक्चुअल में, तो डेफिनेटली बात है कि यहाँ से बहुत से लोग जो भी सीएमसी पर आते हैं वो कहीं ना कहीं नोटिस कर रहे होंगे। फिलहाल अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो आज भी ये काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज में अभी ऊपर गया हुआ है। अगर आप इसके चार्ट्स में आकर के देखेंगे तो देखिए यहाँ पर लगभग 18 और 19 के आसपास में गया है। वॉल्यूम सबसे इंपॉर्टेंट बहुत ही ज़्यादा, मतलब हज़ारों परसेंटेज में वॉल्यूम आ रहा है। अगर आप कुछ देर पहले नोटिस किए होंगे तो यहाँ पर देखिए तो 6685 या इवन सात, सात हज़ार प्लस के भी ऊपर यहाँ पर वॉल्यूम आ रहा था, ठीक ना, जो कि अभी मार्केट कैप मात्र 1 मिलियन के आसपास है, बट 9 मिलियन इसका वॉल्यूम 24 आवर के अंदर आ रहा है। तो डेफिनेटली जो ये कह रहा था, अगर, अगर आप यहाँ पर Twitter हैंडल पर आते हैं, Hank के Twitter हैंडल पे, ठीक ना, तो सिंपली अगर आप यहाँ पर Hank के Twitter हैंडल पे आते हैं तो पिछला हफ्ते एक बोला था कि भाई नेक्स्ट वीक, बट उससे प्रीवियस वीक में अगर आप नोटिस करते हैं यहाँ पर Hank आर्मी गेट प्रिपेयर्ड, क्योंकि इस हफ्ते, ठीक ना, ये कुछ बड़ा करने वाला, ऐसा किया था। अभी आज का अगर ट्वीट्स देखते हैं तो आज की ये जो है अपना ये आंधी लाने वाला जो है वो कहीं ना कहीं START कर सकता है। मस्ट प्रोबेबली यहाँ पर ज़्यादा चांसेस है कि ये भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर लिस्टिंग करवा सके, ठीक ना। तो अगर करवाता है तो ईजिली यहाँ से टेन एक्स जाने के पॉसिबिलिटीज जो है वो रहेगा, क्योंकि अगर आप यहाँ पर नोटिस करते हैं तो जो इसमें अभी वॉल्यूम्स आ रहे हैं फिलहाल, ठीक ना, यानी नाइन मिलियन तक तो वॉल्यूम ही आ रहा है। अगर 9 मिलियन के मार्केट कैप भी अचीव करता है तो आसानी से टेन एक्स जाता हुआ दिखेगा, जो कि 1.8 मिलियन है अभी, आज 50% के आसपास प्लस है, तब जा करके 1.8 हुआ है, ठीक ना।
तो जब जब हम लोग यहाँ से देख रहे हैं तब से अभी आपको टेन एक्स ईजी करता हुआ दिखेगा अगर ये सेंट्रलाइज एक्सचेंज पर लिस्ट होता है। एक और चीज़ अगर आप यहाँ पर नोटिस करते हैं, ट्रांस प्रोटोकॉल को हम लोगों ने लास्ट वीडियोज़ में देखा था, ठीक ना। आ, ये भी तो अगर नोटिस करते हैं तो ये भी काफ़ी ज़्यादा ऊपर गया हुआ है, मतलब आ, इस रेट रेट के आसपास में मैंने बताया था। अभी देखिए तो चौवन परसेंट जो है आपका मार्केट ये भी कहीं ना कहीं ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, ठीक ना। तो अगर आपको लग रहा है कि भाई ठीक ठाक है ऊपर चला गया है, बेच दें तो बेच सकते हैं। हालांकि चूँकि इसका सप्लाई हम लोगों ने देखा था तो थोड़ा सा कंफ्यूज किया था, ठीक ना। वन बिलियन का सप्लाई है, but out of one billion केवल और केवल यहाँ पर 124 ही है, ठीक ना। तो काफ़ी ज़्यादा कम सप्लाई है, बारह परसेंट आप समझ सकते हैं, बारह point four, twelve point four percent के आसपास ही सर्कुलेशन में सप्लाई, ठीक ना। तो अभी भी इस पर एक इन्फ्लेशन है काफ़ी ज़्यादा मार्केट में अभी भी आने वाला है इन फ्यूचर, तो आप इसको चाहते हैं भाई शॉर्टर टर्म के लिए तो इसको हटा सकते हैं, ठीक ना। ओके, बाकी जैसे ही कुछ भी अपडेट होता है हंक में तो हंक में हम लोग डेफिनेटली देंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में।